सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। कुमारसम्भवम् के प्रथम सर्ग से संबंधित पद्यों पर हम चर्चा कर रहे हैं। इसी प्रसंग में भाग 25 और 26 आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ और इसके अंतर्गत पद्य संख्या 29 पर मैं चर्चा करूँगी आपके साथ। पूर्व व्याख्यान में मैंने इस पद्य की का अनुवाद आपके सामने रखा था और इसके संबंध में जो विस्तृत जानकारी थी वो मैं आज आपके सामने रखने वाली हूँ। पद्य आपके सामने है। मंदाकिनी सैकत वेदिका भी सा कंदुकैः कृत्रिम पुत्रकैश्च रेमे मुहुर्मध्ये गता सखीनां क्रीडा रसम निर्वशित निर्विशतीव बाल्ये। तो यहाँ पर बाल्यकाल का वर्णन है पार्वती के। पहले जन्म का वर्णन किया और जन्म के बाद जो उसकी बाल्यावस्था थी, बचपन, उसका वर्णन किया। और बचपन में जिस प्रकार से बच्चे अनेक प्रकार के खेलों के द्वारा खेलते हैं और यदि हम थोड़े और प्राचीन समय की, पुराने समय की बात करें तो उस समय इतना ना तो तकनीकी सहायता थी और ना ही इतना अधिक इतना विस्तार हुआ था कि तरह-तरह के जो जीवंत खिलौने हैं, जैसे चाबी से चलने वाले या इस प्रकार बैटरी से चलने वाले, उसका प्रयोग ना करके बच्चे जो कृत्रिम जो पुत्रक जिसको यहाँ कहा गया है, अर्थात जो गुड़िया बनाते हैं कपड़े से, उसके आंख दांत आदि बनाकर, जो कृत्रिम का मतलब है कि जिसमें जान नहीं होती है, जिसको हम पुतली भी कहते हैं, पुतली के रूप में, तो उन कृत्रिम खिलौनों से, गुड़ियों से बच्चे खेला करते थे। और रेतीले, अगर वो नदी के किनारे पर है, उनका घर है उसके आसपास, तो नदी के किनारे पर जो रेती रेत होती है उसमें घर बनाकर और वहाँ पर उन घरों के द्वारा भी वो खेलते हैं, जैसे घर घर खेलने वाली प्रक्रिया है। इसी तरह से गेंद से खेलते हैं सखियों के साथ मिलकर। ये लड़कियों की विशेष रूप से ये क्योंकि पार्वती के संदर्भ में है, तो ये लड़कियों के द्वारा खेले जाने वाले खेलों का यहाँ पर वर्णन किया गया है कि किस तरह से अपने बाल्यकाल में पार्वती अपनी सखियों के साथ मिलकर और नदी के किनारे घर बनाकर गेंद के द्वारा और कृत्रिम जो पुत्रक अर्थात गुड़िया है उनके द्वारा वो किस तरह से खेलती हुई वो अपने बाल्यकाल के जीवन को आनंद पूर्वक जी रही थी। तो इस पद्य में यही बताया गया है और अब मैं आपके सामने इस पद्य में प्रयुक्त पदों के संबंध में जानकारी दूँगी। तो इसमें मंदाकिनी का प्रयोग किया गया है और जैसा कि हम जानते हैं मंदाकिनी गंगा नदी का ही दूसरा नाम है। तो मंदाकिनी नाम कैसे पड़ा है गंगा नदी का? तो मंदम अकितुम शीलम अस्याह, अर्थात जो धीमे चलने का जिसका स्वभाव है। हमने पूर्व में आपके सामने बताया था कि जब सगर के पुत्रों को जीवित करने के लिए भगीरथ ने गंगा को पृथ्वी पर लाने लाने के लिए तपस्या की तो स्वर्ग से जब गंगा निकली तो उसका प्रवाह बहुत तेज था। शिव जी ने उसे अपने मस्तक पर, अपने सिर पर धारण किया और धीरे धीरे उस गंगा को पृथ्वी पर छोड़ा। तो इसलिए जब गंगा पृथ्वी पर आती है तो पृथ्वी पर उसकी जो गति है वो धीमी गति से आती है, इसलिए उसको मंदम अकितुम शीलम अस्या मंदाकिनी नदी कहा गया है। और मंदाकिनी नदी के बारे में यदि बात करें तो जैसा मैंने बोला कि ये गंगा नदी की ही एक स्रोत धारा है और ये भारत के उत्तराखंड राज्य में बहने वाली एक हिमालयी नदी है और ये अलकनंदा नदी की एक मुख्य उपनदी है जो स्वयं गंगा नदी की एक स्रोत धारा है। तो इस नदी का उद्गम स्थान उत्तराखंड में केदारनाथ के निकट है। मंदाकिनी का स्रोत केदारनाथ के निकट चाराबाड़ी हिमनद है। तो ये हिमालय से निकलने वाली, क्योंकि उसके बाद उन्होंने छोड़ा तो वो नदी हिमालय से होती हुई गंगा नदी पृथ्वी पर आई। और पृथ्वी पर जो उत्तराखंड में जो इसके ये नदी है, इसको वहाँ पर मंदाकिनी नदी का नाम दिया गया है। तो कहने का तात्पर्य है कि गंगा की एक धारा, गंगा की ही एक स्रोत धारा मंदाकिनी कहलाती है। इसीलिए गंगा के पर्यायवाचियों में मंदाकिनी भी उसका एक पर्यायवाची है। तो यहाँ पर जो समस्त पद है मंदाकिनी सैकत वेदिका भी, तो यहाँ पर हम इसको भी इसका विश्लेषण आपके सामने करूँगी। तो मंदाकिनी सैकत, तो मंदाकिन्याः सैकतम, मंदाकिनी की सैकत में रेत, तो मंदाकिनी सैकत बनता है। मंदाकिनिया मंदाकिन्या सैकतम, षष्ठी तत्पुरुष समास करने के बाद मंदाकिनी सैकतम बनता है। और उसके बाद मंदाकिनी सैकते वेदिका, तो मंदाकिनी सैकत पर बनी हुई वेदिकाएँ, तो ये आपका सप्तमी तत्पुरुष समास होगा। और समास करने के बाद आपका मंदाकिनी सैकत वेदिका, और उसके बाद तृतीया बहुवचन में है तो वेदिका भी, तो वेदिक बनता है। और उसके बाद स्त्रीलिंग में टाप प्रत्यय करने के बाद वेदिका बनता है और उसके बाद वेदिका भी।
अगला पद है आपके सामने, कृत्रिम पुत्र कैश्च। तो यहाँ पे इसमें कितने पद हैं? एक तो है कृत्रिम है और एक पुत्रक है। तो किस प्रकार से इनको समस्त किया गया है, संयुक्त किया गया है? तो सबसे पहले पुत्रक शब्द के विषय में हम जानेंगे। पुत्रक ही पुत्रक तृतीय विभक्ति बहुवचन में प्रयोग है। तो पुत्र से कन प्रत्यय लगकर पुत्रक बनता है। तो कृत्रिमाश्च ते पुत्रकाः। ये जो है पुत्रक, कृत्रिम पुत्र कैसे बना? देखिए पुत्रक बना, पुत्र से कन प्रत्यय। अब पुत्र शब्द के बारे में भी यदि आप देखें तो मैंने आपको पूर्व में बताया था कि पुत्र शब्द जो है ये केवल मात्र जो है पुरुष या केवल मात्र स्त्री या बालक या बालिका के लिए ही प्रयुक्त ना होकर दोनों के लिए, संतान के लिए प्रयुक्त हुआ है। और उदाहरणों से भी मैंने आपको प्रमाणों से भी बताया था कि पुत्र, पुत्री और पुत्र दोनों के लिए प्रयुक्त किया जाता है। पुत्रश्च दुहितरश्च समास होता है और फिर एक शेष हो जाता है, द्वंद्व एक शेष द्वंद्व तो पुत्र शेष रहता है। और इससे पुत्र का अर्थ है वो किसी भी आयु का हो सकता है, लेकिन जब कन प्रत्यय लग जाता है तो ये छोटा बालक। तो इससे ये स्पष्ट होता है कि पार्वती केवल मात्र जो है कन्याओं के साथ ही नहीं, उसके साथ खेलने वाले जो है बालक भी थे। यद्यपि उसमें पद्य में सखी नाम लिखा है तो सखियों के साथ, लेकिन इसमें पुत्र शब्द के प्रयोग से ये स्पष्ट होता है कि वो जो है केवल मात्र कठपुतलियां, जैसे पुत्र यहाँ पे कठ स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए प्रयुक्त है, तो गुड़िया में गुड्डा भी आ जाता है। तो पार्वती अपनी सखियों के साथ, गुड़ियों और गुड्डों के साथ खेलती थी, जो अभी भी बच्चे जैसे गुड्डे गुड़िया का विवाह करते हैं, तो उस संदर्भ में यहाँ पुत्रक शब्द का प्रयोग किया गया है। तो कृत्रिम पुत्रक, अब कृत्रिम क्यों कहा? तो कृत्रिमाश्चते पुत्र कहा, तो कृत्रिम इसलिए कहा क्योंकि यहाँ पे कृत मतलब उन बनाए गए हैं, उनमें मतलब जान नहीं है, इसलिए उनको कृत्रिम कहा। जिसके लिए देखिए अगर हम इसका विश्लेषण करते हैं इस शब्द का, कृत्रिम का, तो इसका अर्थ है क्रियाया निवृत्ता। क्री धातु से त्वरी प्रत्यय लग के कृत्रि बनता है, द्विता त्वरी ये सूत्र है, और उसका उसके बाद क्रेर मम नित्यम, और फिर त्वरी प्रत्यय लगने पर मम आगम होता है। तो यहाँ क्री, त्री और मम मिलाकर कृत्रिम बनता है। और कृत्रिम का अर्थ होता है क्रियाया निवृत्ता, मतलब जिनमें क्रिया नहीं होती है, क्रियाशील नहीं होते, जिनमें चेतना नहीं होती है, उनको हम यहाँ पे कृत्रिम का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। तो कृत्रिम पुत्रक मतलब जिनमें जान तो नहीं, लेकिन वास्तव में मनुष्य के समान जिनको आकार दिया गया है, ऐसी गुड़िया और गुड्डे, तो उनके साथ पार्वती अपनी सखियों के साथ खेलती थी। रेमे रम धातु से लिट लकार, रम मीन्स रम जाना, अर्थात उसमें आनंद लेना, उसमें डूब जाना तो लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन है। और मुहुर मध्य गता, यदि हम इसको कहें तो यहाँ संधि है, मुहुः और मध्य गता ससजुषु रू से रू है, और उसके बाद मुहुर मध्य गता। अब मध्य गता, यहाँ पे मध्यम गता, बीच में जाकर, सखियों के बीच में रहते हुए तो मध्यम गता तो यहाँ पे भी द्वितीय तत्पुरुष समास है और गम धातु त प्रत्यय लग के गत बनता है और स्त्रीलिंग में टाप प्रत्यय होकर गता बनता है। अगला पद इसमें जो प्रयुक्त है, क्रीड़ा रसम। तो क्रीड़ाया क्रीड़ाया रसः और उसके बाद क्रीड़ा रसम द्वितीय एक वचन में बना। ये भी षष्ठी तत्पुरुष है। और निर्विशतीव तो यहाँ इसको हम किस प्रकार से इसका विश्लेषण करेंगे? इसमें निर है और विशति, निर और विशति, ये दो पद हैं और उसके बाद फिर इसके बाद इव भी है। तो निर्विशति इव। अब विशति को यदि हम विश्लेषित करेंगे तो यहाँ विष धातु है और क्षत्रिय प्रत्यय है तो विष धातु क्षत्रिय प्रत्यय लग, लगने पर विशत बनता है और उसके बाद फिर स्त्रीलिंग में ङीष प्रत्यय लगता है। यहाँ पे ये ध्यान देने योग्य है कि यहाँ निर्विशति रूप बना है और निर्विशंति भी बन सकता है। तो यहाँ निर्विशति बनने का क्या कारण है? यहाँ क्यों निर्विशंति न देकर निर्विशति दिया? क्योंकि आ, हमारे पास सूत्र है आचीर नद्योर नुम। तो अवर्ण के बाद यदि शीत प्रत्यय हो या नदी संज्ञक हो तो नुम आगम होता है विकल्प से। तो यहाँ पर जब नुम आगम नहीं हुआ है तो निर्विशति बनता है निर्विशन निर्विशत बनेगा और फिर ङीष प्रत्यय होता है। लेकिन जब नुम आगम कर देते हैं तो निर्विशंत भी बनता है और निर्विशंति रूप भी शुद्ध रूप होता है। ये एक जानकारी जो है वो आवश्यक है, जो हमें जाननी चाहिए। तो इस प्रकार से पद्य संख्या उनतीस के बाद पद्य संख्या तीस पर हम पहुँचते हैं। तो पद्य संख्या तीस आपके सम्मुख है, जो इस प्रकार से है। ताम हंसमालाह शरदीव गंगाम महौषधिम नक्तमिवात्मभासः स्थिरोपदेशाम उपदेश काले प्रपेदिरे प्राक्तम, प्राक्तन जन्म विद्या। अब जब बाल्यकाल होता है, बचपन होता है तो वही समय होता है जब बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाती है और उनको विद्यालय में भेजा जाता है। उस समय क्योंकि आश्रम पद्धति है तो गुरु, किसी न किसी गुरु के उपदेश से ही जो बालक बालिकाएँ हैं वो शिक्षा प्राप्त करती थी, गुरु की शरण में रहकर उनके उपदेशों के माध्यम से शिक्षा प्राप्ति होती थी। तो क्योंकि पार्वती भी अब बाल्यावस्था में पहुँच चुकी हैं, उस अवस्था में पहुँच चुकी हैं जब उन्हें शिक्षा ग्रहण करनी है, तो उसी का वर्णन इस पद्य में किया गया है। तो यहाँ पे बहुत सुंदर उपमाओं के द्वारा पार्वती के विद्या और उसके ज्ञान के विषय में कहा गया है। तो इसमें कहा कि ताम, तामिस उस पार्वती को, और यह ताम के लिए एक इनका विशेषण है यहाँ पे स्थिरोपदेशाम, तो स्थिर उपदेश वाली, अर्थात जिनको दिया गया उपदेश स्थिर रहता है, अर्थात हमेशा के लिए विद्यमान रहता है। तो स्थिर उपदेश वाली या उपदेश या गुरु का उपदेश, गुरु के द्वारा दी गई शिक्षा, तो स्थिर गुरु उपदेश वाली तामिस उसको। अब यहाँ पे कुछ तुलना करेंगे हम। सबसे पहले जो दिया हंसमाला शरदी गंगाम इव, शरदी इव है तो यहाँ उपमा अलंकार के लिए इव का प्रयोग किया गया है। तो उसमें कहा कि गंगाम शरदी, शरदी में शरद ऋतु में हंस माला, हंसों की पंक्ति, गंगामिस गंगा के समान। एक तुलना है, इसको हमें अभी विस्तृत व्याख्या बाद में करेंगे जब हम अभी हम अनुवाद देखते हैं कि उस स्थिर उपदेश वाली उस पार्वती को शरद काल में हंसों की माला गंगा के समान, और उसके बाद है महाऔषधिम, महौषधिम नक्तमिव आत्मभाषा, नक्तमिस रात्रि को महाऔषधिम आत्मभाषा, तो रात को आत्मभास, आत्म प्रकाश औषधि के समान, या औषधि को रात्रि में आत्मभास के समान, एक ये और आ, समान क्या प्राप्त हुआ। देखिए इनमें तो दे दिया शरद में हंसमाला और औषधियों में आत्मभास, और पार्वती के लिए कहा कि उपदेश काले, उपदेश के समय प्राक्तन जन्म विद्या, पूर्व जन्म की विद्याओं ने प्रपेदिरे, प्राप्त, पूर्व जन्म की विद्याओं को प्राप्त किया। किसने प्राप्त, किसको प्राप्त किया? पार्वती को। स्थिर उपदेश वाली उसको पूर्व जन्म की विद्याओं ने उपदेश काल में प्रपेदिरे प्राप्त किया, तो अर्थात पूर्व जन्म की विद्याएँ उसको प्राप्त हो गई। तो इस पद्य को समझने के लिए देखिए हमें ये सम, इनके उपमाओं को समझना पड़ेगा। और आ, सबसे पहले मुख्य वाक्य जो मैंने बताया कि पार्वती को पूर्व जन्म की विद्याओं ने प्राप्त कर लिया, इसका कहने का तात्पर्य यह है कि पार्वती को जो पूर्व जन्म में शिक्षा या विद्या उपदेश के रूप में प्राप्त की थी, वो अगले जन्म में भी आकर उसको वो स्मरण थी, वो सब वो सब विद्याएँ उसको इस जन्म में भी उस उतनी ही स्मरण थी जितनी उन्होंने पिछले जन्म में उनको स्मरण थी। तो उनकी स्मरण शक्ति इतनी थी कि पूर्व जन्म में जो उनको शिक्षा प्राप्त हुई थी उसके संस्कार आज भी उनको उसी तरह से प्राप्त हैं, स्मरण हैं। तो कैसे पता चला कि उपदेश काले, जब उपदेश का समय आया, जब पार्वती को शिक्षा देने का समय आया, उनके विद्यालय में प्रवेश करने का, gurukul में प्रवेश करने का समय आया, तो जब गुरु उसको उपदेश कर रहे थे, उनको शिक्षा देने का काम कर रहे थे, तो उन्हें पूर्व जन्म में जो विद्याएं थी वो इस समय सारी की सारी उसको प्राप्त हो गई। अर्थात वो इस जन्म में उपदेश से पहले ही वो सब कुछ जानती थी। तो यहाँ क्योंकि वो दैवी शक्ति उनके अंदर विद्यमान थी, वो स्वयं देवी हैं, तो इसलिए उनको, उनके लिए कहा कि जो भी उपदेश उनको दिया जा रहा है गुरु के द्वारा, वो उन्हें पहले ही स्वयं ही आता था, पता था। तो अब यहाँ इसकी तुलना जैसे की है कि जैसे शरद काल में शरद ऋतु आती है तो हंसों की जो श्रेणियां हैं, हंसों की जो पंक्तियां हैं, वो गंगा में स्वयं आ जाती हैं। गंगा ये एक प्राकृतिक जो है नियम है, और यह प्राकृतिक प्राकृतिक दृश्य भी यहाँ पे है कि जब वसंत ऋतु आती है या शरद ऋतु आती है तो हंसों की पंक्तियां जो हैं वो मानसरोवर से गंगा में स्वयं आकर प्रवेश कर जाती हैं और गंगा की शोभा को बढ़ाती हैं। इसी तरह से देखिए जो औषधियां हैं उनमें जो प्रकाश है वो रात्रि में वो अपने आप ही वो औषधियों को प्रकाशित कर देता है। औषधियों के अंदर का प्रकाश उन्हें स्वयं ही प्रकाशित कर देता है। यही कारण है कि रात्रि में जो औषधियां हैं वो स्वयं चमकने लगती हैं। तो यहाँ पर देखिए, यदि हम देखें तो जिस तरह से अनायास ही स्वाभाविक ही गंगा में हंसमाला जो है आकर्षित होकर वहां चली आती हैं और औषधियों में आत्मभास होता है, तो उसी तरह से पार्वती में भी जो ज्ञान था, जो विद्याओं का, पूरी विद्याओं का जो उसको ज्ञान प्राप्त हुआ था, वो पूर्व जन्म से उनके अंदर था और जब उपदेश का समय आया तो उन्हें उपदेश की आवश्यकता ही नहीं पड़ी, स्वयं ही प्राक्तम जन्म विद्या, पूर्व जन्म की विद्याएं उनको प्राप्त हो गई। तो इस तरह से ये बहुत ही सुंदर उपमाएं देकर कालिदास ने ये स्पष्ट किया, पार्वती के सर्व विद्याओं के ज्ञान को स्पष्ट किया है। तो यहाँ पे मैं जो हमने कहा कि औषधियों में स्वयं तेज होता है, तो यहाँ एक पंक्ति जो आपके सामने है, औषधिषु तेजः स्थापयित्वा रविरस्तम या त्यागमः।
आगम में ये कहा गया है, आगम अनुसार, शास्त्रों के अनुसार कि औषधियों में तेज कौन स्थापित करता है? सूर्य, रवि। सूर्य औषधियों औषधियों में तेज स्थापित कर देता है और फिर वो अस्त हो जाता है और जब चंद्रमा उदय होता है तो वो चंद्रोदय के समय वो प्रकाश जो उसके अंदर विद्यमान है, वो औषधियाँ जो उस प्रकाश से प्रकाशित होती हैं। ये भी देखिए बहुत ही सुंदर और स्वाभाविक उपमा है कि जो औषधियों में तेज स्थापित करके तो प्रकाश औषधियों में पहले ही सूर्य ने स्थापित कर दिया और जब वो रात्रि हुई, चंद्रमा का उदय हुआ तो वो प्रकाश, उनका अपना प्रकाश स्वयं ही प्रकाशित हो गया। ऐसे ही पार्वती ने पूर्व जन्म में जो ज्ञान प्राप्त किया था, वो ज्ञान प्राप्त करके और जब इस जन्म में जब पुनः उपदेश का समय आया तो वो उनके अंदर का ज्ञान जो है वो स्वतः जो है वो प्रकट हो गया, प्रकाशित हो गया। तो ये बहुत सुंदर तुलना है कालिदास ने यहाँ पर की है। अब यहाँ पे आ, कुछ पद हैं जिनके विषय में और भी जानना है। स्थिरोपदेशाम, यहाँ पे पार्वती के लिए कहा स्थिरोपदेशाम, तो इसका यदि हम विश्लेषण करते हैं तो क्या है? स्थिरा, स्थिरा का अर्थ है स्थेयान, स्थेयान में जो कभी समाप्त नहीं होता है, तभी तो इस जन्म में भी वो विद्या जो है उनको पुनः प्राप्त हो गई, जो कि उन्होंने अभी सीखी भी नहीं थी, गुरु ने बताई भी नहीं थी। तो स्थेयान उपदेश, तो प्राग भवियो यस्या तादृशीम, मतलब पूर्व जन्म का जो उपदेश है जिसका वो स्थिर है, वो ऐसा, तो स्थिर उप, स्थिर उपदेशा बनेगा। और इसके बाद है प्राक्तन जन्म विद्या। अब प्राक्तन, प्रागभवम प्राक्तनम, और प्राक्तनम च तद जन्म, प्राक्तन जन्म का अर्थ है पूर्व जन्म, और तस्य विद्या, उस पूर्व जन्म की विद्याएं प्राक्तन जन्म विद्या, इस प्रकार से ये बनता है। अब यहाँ पे देखिए, ये जो पद्य है इसका देखिए बिल्कुल समान पद्य उत्तर रामचरित में दिया गया है, इसलिए मैं ये चाहती हूँ कि ये पद्य आपके सामने बताऊं कि कालिदास ने जिस पद्य को किया दिया है वैसा ही पद्य उत्तर रामचरित में कवि ने दिया है। तो इसलिए यहाँ पे ये पद्य है। गंगाम यथा हंस खगा शरत्सु वै रात्रि स्वभासस्तु यथा मौषधि महौषधि गुरुपदेशाद उपदेश पंडिताम ताम पूर्व संस्कार गणा ययुर्मुदा। बिल्कुल वैसे ही बात है कि जैसे गंगा को हंस खग, हंस पक्षी जो है शरद काल में प्रवेश कर जाते हैं गंगा में और रात्रि में औषधियों में स्वभास अपने आप प्राप्त हो जाता है। उसी प्रकार से सीता को भी पूर्व संस्कार के कारण जो है सारी विद्याएँ जो हैं वो प्राप्त हो गई थी। तो ये जो है जो भाव, जो वर्णन कालिदास ने किया है, उसी को उत्तर रामचरित में भी भवभूति ने भी हमारे सामने उसी प्रकार से वर्णन किया है। अब हम अगले पद्य की बात करते हैं और इस पद्य में आपके सामने अब पार्वती जो है युवावस्था को प्राप्त हुई। बाल्यावस्था के वर्णन के बाद युवावस्था का वर्णन है और ये पद्य आपके सामने है। असंभृतम मंडनम अंगियष्टे रनासवाक्यम करणम मदस्य कामस्य पुष्प व्यतिरिक्तम अस्त्रम बाल्यात परम साथ वयः प्रपेदे। ये बहुत ही सुंदर पद्य है। इसमें बाल्यकाल से युवावस्था में प्रवेश करने का वर्णन है और उसी के साथ साथ इसमें युवावस्था में किस प्रकार से कुछ स्वाभाविक जो वस्तुएँ हैं जो प्राप्त हो जाती हैं, जो कि आकर्षण का केंद्र होती हैं, उनके विषय में यहाँ पे कालिदास ने इस पद्य में वर्णन किया है। तो इसमें कहा कि बाल्यात परम, तो बाल्यकाल के बाद सा पार्वती ने अथमिस, उसके बाद बाल्यकाल के बाद उसने वयः, वयः यहाँ पे क्या कहा कि बाल्यकाल के बाद आयु अर्थात युवावस्था को प्रपेदे मीन्स प्राप्त किया। तो स्वाभाविक है कि बाल्यकाल के बाद युवक युवावस्था होती है और और पार्वती ने भी अब इस समय पदार्पण किया है अपने युवावस्था में। तो उनके युवावस्था के का वर्णन इस पद्य के माध्यम से कवि ने किया है। तो मैं अभी के लिए इतना ही आपके सामने रखती हूँ और अगले व्याख्यान में मैं आपके सामने इन पार्वती के जो युवावस्था में प्रवेश करने के संबंध में जो कालिदास ने जिन वर्णनों का, जिन उपाख्यानों का प्रयोग किया है या जिन विशेषणों का प्रयोग किया है, उनके संबंध में विस्तार पूर्वक चर्चा करूंगी। अभी के लिए इतना ही और तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद।